दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। राजनीति के अंदर एक शब्द बहुत तेजी से चलता है और वो शब्द है परिवारवाद का। खासकर जब से भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने, तो उस समय से भारतीय जनता पार्टी परिवारवाद के खिलाफ एक अभियान सा छेड़े है। दीगर बात यह है कि इस चुनाव में, यानी कि इस विधानसभा चुनाव में, भारतीय जनता पार्टी अपने उसी परिवारवाद वाले जुमले से, जुमला मैंने इसलिए कहा कि जब भी कोई वायदा, कोई नारा या कोई मुद्दा, किसी मुद्दे से कोई राजनीतिक दल पीछे हटने लग जाए तो उसे जुमला कहा जाता है, चाहे फिर वो पंद्रह लाख वाली बात ही क्यों ना हो। खैर, मुद्दे पर आपके साथ आता हूं, अगर हम ज़्यादा कहेंगे तो भटक जाएंगे। आपको मैं सीधे सीधे बताऊं तो परिवारवाद की बात भारतीय जनता पार्टी बहुत तेजी से करती रही है, चाहे वो लोकसभा का चुनाव हो, चाहे वो विधानसभा का चुनाव हो, चुनाव कोई भी हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सहित भाजपा के तमाम बड़े नेता मंच से भी और फिर मीडिया के कैमरों के सामने भी उन सभी राजनीतिक दलों पर, जो खासकर पॉलिटिकल पार्टीज हैं रूरल एरियाज की, क्षेत्रीय पार्टियां, और या फिर वो नेता कि जिनके परिवार के लोग राजनीति में फल फूल रहे हैं, उन पर व्यंग्य बाण कसा करते हैं, उन पर तीर चलाया करते हैं। हालांकि विपक्ष के लोग भी गाए बगाए भाजपा के नेताओं को इशारे इशारे में बता देते हैं कि आपके परिवारवाद और दूसरे परिवारवाद में आखिर फर्क क्या है। क्योंकि अगर बात चलती है परिवारवाद की तो फिर भारतीय जनता पार्टी के अंदर अनुराग ठाकुर, जो कि प्रेम कुमार धूमल मुख्यमंत्री थे हिमाचल प्रदेश के, उनके बेटे हैं, वहां से लेकर और ठाकुर राजनाथ सिंह जो आज देश के रक्षा मंत्री हैं, उनके बेटे पंकज सिंह विधायक तक बात आ जाती है। बात हरियाणा से लेकर के और बिहार तक, पंजाब से लेकर गुजरात तक सभी जगह चल पड़ती है। लेकिन इस चुनाव के अंदर, यानी कि जो हरियाणा का विधानसभा चुनाव होने जा रहा है, अगर जो हवाएं संकेत दे रही हैं तो उसकी माने तो वो ये संदेश दे रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी अब की बार परिवारवाद के मुद्दे को पूरी तरह गौण कर बैठी है। आखिर क्या है परिवारवाद और राजनीति के अंदर परिवारवाद की परिभाषा आखिर कैसे की जाए? राजनेता ये कहते हैं कि अगर डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बन सकता है, इंजीनियर का बेटा इंजीनियर बन सकता है, व्यापारी का बेटा व्यापारी बन सकता है, तो फिर पॉलिटिशियन का बेटा पॉलिटिशियन क्यों नहीं बन सकता? हालांकि भले ही तमाम राजनीतिक पार्टियां कहें, भले ही भारतीय जनता पार्टी परिवारवाद पर आक्षेप लगाए, लेकिन ऐसे भी तमाम नेता आपको दिख जाएंगे कि जिनके परिवार में बड़े लोग राजनीति के शिखर तक पहुंचे, लेकिन उनके परिवार की अगली, दूसरी, तीसरी, चौथी पीढ़ी राजनीति में करिश्मा नहीं कर पाई।
आप राजनीति क्यों, आप किसी काम में चले जाएं, कह सकते हैं कि अगर हुनर होगा तो आगे बढ़ेंगे। खैर, जिस परिवारवाद के मुद्दे पर मैं आपसे बात कर रहा हूं, इस पर लगातार आपको हम तीन चार सीरीज में अलग अलग स्टोरीज बताएंगे और वो बताएंगे हरियाणा के राजनीतिक परिवारों की। और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ मौजूद हूं हरियाणा के चौधरी देवीलाल परिवार के साथ। चौधरी देवीलाल, जिन्हें राजनीति के अंदर ताऊ की उपाधि मिली। ताऊ का मतलब सबसे बड़ा, चाचा होते हैं, पिता होते हैं, ताऊ का मतलब होता है कि पिता से भी बड़ा। तो चौधरी देवीलाल को हरियाणा की राजनीति में न केवल बल्कि देश भर की राजनीति में ताऊ की उपाधि से नवाजा गया। आज भी उनके नाम के आगे ताऊ देवीलाल लिखते हैं, जितना चौधरी देवीलाल कहते हैं उतना ही ताऊ देवीलाल कहते हैं। वो ताऊ देवीलाल जिनकी चौथी पीढ़ी अब हरियाणा की राजनीति में सक्रिय है। वो चौधरी देवीलाल जिन्होंने की राजनीति के अंदर मायने बदलने और मायने बनाने का काम किया। वो चौधरी देवीलाल जो हरियाणा के अंदर विधायक से चल शुरू होकर के और देश के उप प्रधानमंत्री के पद तक पहुंचे। उन चौधरी देवीलाल के बेटे हरियाणा के पांच बार मुख्यमंत्री रहे, ओम प्रकाश चौटाला। उन चौधरी देवीलाल के पोते हरियाणा के उप मुख्यमंत्री रहे। उन चौधरी देवीलाल के भतीजे हरियाणा की राजनीति में अफसरशाही के शिखर तक थे। उन चौधरी देवीलाल के बेटे लोकसभा, राज्यसभा, यानी कि तमाम हरियाणा की या देश की ऐसी कोई लोकतांत्रिक संस्था नहीं जहां पर चौधरी देवीलाल के परिवार का डंका ना बजा हो। चौधरी देवीलाल के बेटे ओम प्रकाश चौटाला सबसे बड़े बेटे हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे पांच बार। उनके बेटे डॉक्टर अजय सिंह चौटाला और अभय सिंह चौटाला। अजय सिंह चौटाला लोकसभा के सदस्य रहे, राज्यसभा के सदस्य रहे और अभय सिंह चौटाला आजकल भी विधायक हैं वर्तमान विधानसभा में। विधानसभा के अंदर विपक्ष के नेता भी बने। अजय सिंह चौटाला के बेटे dushyant chautala और digvijay chautala. digvijay chautala जजपा और इंसो की राजनीति कर रहे हैं तो dushyant chautala हरियाणा के उप मुख्यमंत्री पद तक पहुंचे। चौधरी देवीलाल के दूसरे बेटे रंजीत सिंह चौटाला। रंजीत सिंह चौटाला हरियाणा के विधायक रहे, आजकल भी विधायक थे पिछले दिनों तक। आजकल हरियाणा के पावर मिनिस्टर हैं, बिजली मंत्री। रानिया से विधायक निर्दलीय बने थे, उससे पहले उन्नीस सौ सत्तासी में विधायक बने थे। राज्यसभा के सदस्य भी रहे, प्लानिंग कमीशन के वाइस चेयरमैन भी रहे। लोकदल से निकल करके वाया कांग्रेस होते हुए वो भारतीय जनता पार्टी में आजकल हैं। लोकसभा का चुनाव 2024 का हारे और अब विधायक की टिकट की लाइन में है बीजेपी के अंदर ही। टिकट मिलेगी या नहीं समय बताएगा।
रंजीत सिंह के बेटे हैं गगनदीप, वो राजनीति में सक्रिय नहीं है। चौधरी देवीलाल के तीसरे बेटे प्रताप सिंह चौटाला, प्रताप सिंह चौटाला के बेटे रवि चौटाला और उनकी बेटे की पत्नी सुनैना चौटाला। प्रताप सिंह चौटाला की कभी भी राजनीति में रहते हुए चौधरी देवीलाल से बहुत कम बनी, ओम प्रकाश चौटाला से कम बनी, अपने भाई से कम बनी, पिता से कम बनी, लेकिन उन्हीं प्रताप सिंह के बेटे और पुत्रवधू अपने भाई के साथ हैं, अभय सिंह चौटाला के साथ हैं। सुनैना चौटाला हाल ही में लोकसभा का चुनाव लड़ी थी और अब संभवतः जुलाना विधानसभा से सुनैना चौटाला विधायक के कैंडिडेट होंगी एमएलए के लिए। बात मैं आपसे कर रहा था अभी बीच में प्रताप सिंह चौटाला की, और मैंने आपको बताया था उन्नीस सौ सत्तासी में चौधरी देवीलाल हरियाणा के मुख्यमंत्री बने थे दूसरी बार। उन्नीस सौ सत्तासी में जब चौधरी देवीलाल हरियाणा के मुख्यमंत्री बने तो उस समय आप समझें कि देश के अंदर राजीव गांधी का राज था। राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, कांग्रेस की सरकार थी, बोफोर्स घोटाले का मामला चल रहा था। वीपी सिंह जो उनके मंत्री थे राजीव गांधी के, वो उनसे अलग हो चुके थे और इसी बीच हरियाणा का विधानसभा चुनाव हुआ था और उस चुनाव के अंदर इतिहास बना था। हरियाणा विधानसभा के चुनाव में जो उन्नीस सौ सत्तासी में चुनाव हुआ, नब्बे विधायक हरियाणा के अंदर अब भी हैं और तब भी नब्बे विधायक बनते थे। नब्बे विधायकों के जो विधानसभा थी उसमें से साठ विधायक चुने गए लोकदल के, जो उस समय हरियाणा संघर्ष समिति लोकदल बी, लोकदल बहुगुणा के सिंबल पर चुनाव लड़ी थी और लोकदल के साथ गठबंधन था बीजेपी का। बीजेपी के सोलह विधायक बने, यानी कि सोलह और साठ छिहत्तर विधायक बने चौधरी देवीलाल की पार्टी और गठबंधन के। उस चुनाव के अंदर मात्र चार विधायक चुने गए थे कांग्रेस के। हालांकि उपचुनाव हुआ तो उसके बाद पांच हो गए, लेकिन पहले केवल चार विधायक बने। चौधरी भजनलाल की धर्मपत्नी भी उनमें विधायक थी और उनके अंदर चौधरी महेंद्र प्रताप भी विधायक थे। उन्नीस सौ सत्तासी में चौधरी देवीलाल प्रधानमंत्री बने तो उनके एक बेटे ओम प्रकाश चौटाला राज्यसभा के सदस्य बने, इनेलो के प्रदेश अध्यक्ष हुए लोकदल के। उनके दूसरे मोटे बेटे रंजीत सिंह चौटाला, रंजीत सिंह चौटाला पहुंच गए विधानसभा में, वो मिनिस्टर बने हरियाणा के, मंत्री थे हरियाणा सरकार के। तीसरे बेटे प्रताप सिंह चौटाला, प्रताप सिंह चौटाला को कॉन्फेड का चेयरमैन बनाया। चौथे उनके भतीजे थे डॉक्टर केवी सिंह, चौधरी देवीलाल के भाई के बेटे, डॉक्टर साहब राम के बेटे, उनको हरियाणा का ओएसडी बनाया। आजकल आदित्य आजकल डॉक्टर केवी सिंह के बेटे अमित सिहाग कांग्रेस के विधायक हैं डबवाली से। खैर वापस आ रहा हूं आपके पास। प्रताप सिंह चौटाला को जब कॉन्फेड का चेयरमैन बनाया गया तो उनसे कुछ अखबार नवीसों ने पूछ लिया चौधरी देवीलाल से, भाई आपका ये बेटा प्रताप चौटाला तो आपके विरोध में बोलते थे, आपने फिर भी बना दिया और ये तो घोर परिवारवाद है। तो उस समय चौधरी देवीलाल ने ये कह दिया कि भैया अपने परिवार के लोगों को ना बनाऊं तो क्या फिर पाकिस्तान से लोगों को ले आऊं। और प्रताप सिंह के बारे में ये कहा कि मैंने उसको इसलिए बनाया कि ताकि ताकि वो चुप रहे, आजकल वो चुप है। देखो ये राजनीति का एक हिस्सा भी होता है। और दूसरा कह सकते हैं कि अपने परिवार को एडजस्ट करना, यानी कि अपने ही परिवार के चार लोग सरकार में बड़े पदों पर एडजस्ट हुए। एक बेटे ओम प्रकाश चौटाला राज्यसभा सदस्य, दूसरे बेटे रंजीत चौटाला हरियाणा के मिनिस्टर, तीसरे बेटे प्रताप सिंह चौटाला हरियाणा के अंदर चेयरमैन, और चौथे बेटे नहीं चौथे भतीजे हुए डॉक्टर के वी सिंह, वो हुए उनके ओएसडी चौधरी देवीलाल के। चौधरी देवीलाल के चौथे बेटे हैं जगदीश सिंह, उनका भी स्वर्गवास हो चुका है। चौधरी जगदीश सिंह के बेटे हैं आदित्य देवीलाल। आजकल आदित्य देवीलाल सक्रिय हैं भारतीय जनता पार्टी में। यानी कि चौधरी देवीलाल की विचारधारा, चौधरी देवीलाल का कुनबा, चौधरी देवीलाल का परिवार जो कभी लोकदल से शुरू हुआ, फिर इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी हुई और बाद में टूटते फूटते बटते बटाते आज चौधरी देवीलाल की विचारधारा तीन पार्टियों में है। चौधरी देवीलाल की विचारधारा एक तो हो गई ओम प्रकाश चौटाला और उनके बेटे अभय सिंह चौटाला जो इंडियन नेशनल लोकदल चला रहे हैं। चौधरी देवीलाल की विचारधारा के साथ ही चल रहे हैं जननायक जनता पार्टी, दूसरी पार्टी है, ताऊ के नाम पर ही बनी। जननायक जनता पार्टी के कर्ता धर्ता सुप्रीमो हैं डॉक्टर अजय सिंह चौटाला, उनके बेटे दुष्यंत दिग्विजय नैना चौटाला, ये चौधरी देवीलाल की विचारधारा की दूसरी पार्टी। और चौधरी देवीलाल की विचारधारा की तीसरी पार्टी बन गई, आप देख लें तो वो बन गई भारतीय जनता पार्टी। और भारतीय जनता पार्टी में उनके बेटे जो जगदीश चौटाला के जो बेटे आदित्य देवीलाल वो हैं, और दूसरी तरफ रंजीत सिंह चौटाला हैं। हालांकि आप मान सकते हैं कि चौधरी देवीलाल की विचारधारा में अगर डॉक्टर केवी सिंह को भी गिन के चलें, उनके भतीजे हैं, तो फिर वो विचारधारा कांग्रेस में भी है, वो विचारधारा कांग्रेस में भी है। डॉक्टर केवी सिंह के बेटे अमित सिहाग हरियाणा के विधायक हैं डबवाली से। तो परिवारवाद की राजनीति का एक बड़ा घ्योतक, बड़ा सूचक, बड़ा आप कह सकते हैं सिंबल है चौधरी देवीलाल का परिवार, अगर आप परिवारवाद की राजनीति को माने। लेकिन यह जरूर है कि इस राजनीति के अंदर भी चले वो जिनके अंदर हुनर था। यह ठीक है कि परिवार उनको राजनीति में विचारधारा उनको मिली, लेकिन चले वही लोग जिनके अंदर हुनर था राजनीति का। चाहे वो अभय सिंह चौटाला विधायक बनकर के रह गए और चाहे dushayant chautala डिप्टी सीएम बने, आप ये खुद अंदाजा लगा लें कि किसमें कितना हुनर था और वो समय की सब बात थी। तो जो राजनीति के अंदर परिवारवाद की बात की जाती है, इसके अंदर मैंने आज आपसे बात की हरियाणा की राजनीति के एक लाल चौधरी देवीलाल के परिवार के बारे में। कल आपको बताऊंगा चौधरी बंसीलाल और उनकी विचारधारा के बारे में। आपको कैसा लगा हमारा कार्यक्रम कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं और इस प्रकार के वीडियोस अपडेट्स के लिए हमारे साथ लगातार जुड़े रहें, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।